भैया मेरा रिश्ता टूट गया है, अब मैं अपने करियर पे, पढ़ाई पे कंसंट्रेट नहीं कर पा रहा हूँ या नहीं कर पा रही हूँ, मैं क्या करूँ? दोस्तों सबसे पहली बात आपको एक्सेप्ट करना है कि आपको एक बहुत गहरा घाव लगा है। फिजिकली भी तो चोट लगती है, बहुत गहरी गहरी चोट लगती है, एक दिन में सही नहीं होती, हड्डी टूट जाती है, बड़ी बड़ी चोटें लगती हैं, महीनों लग जाते हैं, कई बार सालों लग जाते हैं। धीरे धीरे ही वो चोट खत्म होती है, कम होती है, दर्द कम होता है और सिर्फ निशान रह जाते हैं। इसी तरह आपको ये एक बहुत बड़ी इमोशनल चोट लगी है। Attachment is a source of immense pain. समझदार लोग इसलिए ये बात कहते हैं, जो मोह होता है ना, वो आपको बांधता है, वो दुख का कारक है, सुख का कारक नहीं है। क्योंकि जब वो छूटता है तो वो आपको खोखला कर देता है, बहुत दुख देता है, आपके साथ यही हुआ है। तो सबसे पहले सिचुएशन को एक्सेप्ट करो कि मुझे चोट लगी है, मेरे साथ बहुत बड़ा एक्सीडेंट हुआ है, मुझे दुख होगा, मैं एक दिन में सही नहीं हो जाऊंगा, एक दिन में दौड़ने नहीं लगूंगा। तो आप एक दिन में अपनी लाइफ पे वापस नहीं आ सकते, चाहे कोई कितना ही मोटिवेट कर दे, कितना ही पुश कर दे, नहीं आ पाओगे। मैं कह रहा हूं आपको, समय लगेगा, खुद को समय दो। इस जीवन में कोई कम समय नहीं है, सालों साल का जीवन है, खुद को थोड़ा समय दो उभरने के लिए, चोट को हील करने के लिए, चोट की मरहम पट्टी करने के लिए। सबसे जरूरी यह है कि आपको किसी भी लक्ष्य की तरफ अभी से भागना नहीं है, वरना आपको सिर्फ ये लगेगा कि मेरी कोई रेल छूटी जा रही है, मैं कुछ कर नहीं पा रहा हूं, और स्ट्रेस में चले जाओगे, तनाव में चले जाओगे, DEPRESSION हो जाएगा। खुद को समय दो, बाकी सब चीजें थोड़ा-थोड़ा वेट कर सकती हैं, चाहे करियर हो, पढ़ाई हो, थोड़ा सा वेट कर सकती हैं, तभी उनको सही से भी कर पाओगे। रश करोगे, भागोगे, कुछ नहीं होगा, चोट और बढ़ जाएगी। तो सबसे पहली चीज है मन को शांत करना जरूरी है, एक्सेप्ट करना जरूरी है कि मुझे चोट लगी है, मेरे साथ हादसा हुआ है, अब मुझे संभलना है, गिरा हूं तो पहले उठना है, दौड़ना नहीं है। ये चीज दिमाग में जरूर बैठाओ, मन को थोड़ा सा शांत करो। अब इसके बाद सबसे जरूरी चीज, सबसे जरूरी स्टेप है अपनी बोतल के ढक्कन को टाइट बंद करना है। कोई गुंजाइश नहीं छोड़नी है कि उसमें कोई लीकेज हो जाए। तो ये रिश्ता टूट गया है, इसको संपूर्ण तरीके से खत्म करना है ताकि कोई फ्यूचर का स्कोप ना बचे, आपके दिमाग में कोई एक्सपेक्टेशन ना घूमे, मन विचलित ना हो, बेचैन ना हो, उनकी तरफ ना भागे, उसको ये एहसास ना हो कि वापस आ जाए या वापस आ सकते हैं। उस डोर को पूरी तरीके से तोड़ना है। टूट तो वो चुकी ही है, रिश्ता वो खत्म हो चुका है, लेकिन आपका मन इसलिए भाग रहा है कि आपको लग रहा है शायद वो वापस आ जाए, शायद कुछ हो जाए, शायद ये हो जाए, शायद वो कॉम्बिनेशन बैठ जाए। उस चीज से आपको फ्री होना है, वरना वो थॉट्स आपको फ्री नहीं होने देंगी, आपको बांधे रखेंगी, आप कुछ भी नहीं कर पाओगे।
तो अपने दिमाग में, अपने दिल में इस रिश्ते को खत्म करना है। उस इंसान को अपने जीवन से किसी मृत इंसान की तरह रिमूव कर देना है, हटा देना है। अपना आपको वो वापस चाहिए ना वो वापस आएंगे, इस बात को बार-बार अपने मन में बिठा लो। जब भी कोई सोच आए कि कुछ हो सकता है, कुछ हो जाए, अपने आप को बोलो नहीं, अब कुछ नहीं होना है, अब कुछ नहीं होगा, खत्म तो खत्म, ये रिश्ता मृत तो मृत। ये सोच डिटर्मिनेशन से आपको अपने मन के अंदर लानी होगी। दोस्तों, जब एक इंसान की मृत्यु होती है तो उनके शरीर की क्या वैल्यू रह जाती है? लोग उस शरीर को उस इंसान के नाम से नहीं पुकारते, पार्थिव शरीर या बॉडी के नाम से पुकारते हैं। जिस इंसान के साथ वो जीवित थे, इतने सालों जिए हैं, उनका शरीर सिर्फ एक शरीर है। यही सबसे बड़ा सबूत है कि शरीर सिर्फ शरीर होता है, इंसान नहीं होता। तो ऐसे ही वो रिश्ता मर चुका है, उसकी मृत्यु हो चुकी है, तो उसकी जो धुंधली यादें हैं, जो उसकी चोट है, जो मोह है, वो ऐसा शरीर है जिसमें आत्मा ही नहीं है। तो उस मृत शरीर को जो अब सड़ रहा है, जिससे सिर्फ दुर्गंध आ रही है, जो आपके जीवन को बर्बाद कर रही है, आपके जीवन में गंध फैला रही है, उससे अपने आप को कंपेयर करो, अपने आप को तोलो उसके अगेंस्ट। जीवित अपने आप को, आप में प्राण है, ताकत है, सालों साल का जीवन जीना है, खुशियां पानी है, परिवार के लिए कुछ करना है, सपने पूरे करने हैं। अपने आप को उस मृत शरीर के साथ जिसमें से दुर्गंध आ रही है उसके साथ तोलो और देखो कि कौन बड़ा है, आप बड़े हो या वो बड़ा है। बिना इतना एक्सट्रीम सोचे आप अपने आप को उस सिचुएशन से नहीं निकाल पाओगे। बार बार सोचो कि मैं बड़ा हूं, मेरा जीवन बड़ा है, मेरा जीवित शरीर बड़ा है, मेरी आत्मा बड़ी है, या वो मृत रिश्ता बड़ा है जिसके अंदर सिर्फ दुर्गंध का वास है, कीड़ों का वास है, अब कुछ नहीं बचा। मैं कब तक इससे लिपटा रहूंगा, इसके बोझ को ढोता रहूंगा? अब ये सिर्फ मुझे बर्बाद करेगा। इसमें प्राण नहीं है, जीवन नहीं है, ये रिश्ता मृत है। मुझे इससे अलग होना है, अपनी अलग राह बनानी है। चाहे कितना ही कठिन हो, कितना ही दुख मिले, कितना ही मैं परेशान हो जाऊं, विचलित हो जाऊं, मृत शरीर को भी तो इंसान अग्नि देता है ना, राख में बदलता है ना, मन को कैड़ा करके। तो इसी तरह मन को कैड़ा करना है, अपने आप को उस मृत रिश्ते से तोलना है, अपने आप की वैल्यू बनानी है, अपनी वैल्यू को समझना है, अपने जीवन को समझना है, अप्रिशिएट करना है, जीवन को महसूस करना है और कसम खानी है, कमिट करना है खुद को कि अब मैं अपने जीवन पर ध्यान दूंगा, मैं इससे बड़ा हूं, ये भूत था, मैं आज हूं, मैं भविष्य हूं, मेरी वैल्यू है। मेरे माता-पिता ने जिस बच्चे को जन्म दिया, पाल पोस के बड़ा किया, उसकी वैल्यू है, मेरे माता-पिता की वैल्यू है, मेरे परिवार की वैल्यू है, मेरे जीवन की वैल्यू है। सालों साल जो मैंने कहानी जीनी है उसकी वैल्यू है। वो किसी एक चीज, एक इंसान की वजह से रुक नहीं सकती, बंद नहीं हो सकती।
मैं बर्बाद नहीं होऊँगा। मैं खुद से वादा करता हूं, अपने आप से ऐसा वादा करो, अपने सबकॉन्शियस माइंड में यह बात बिठा लो कि आप जरूरी हो, अपने आप को जरूरी बना लो, ताकि जब भी आपके मन में नेगेटिव ख्याल आए, भूत को लेके, पास्ट को लेके ख्याल आए, उस रिश्ते के बारे में ख्याल आए, तो एक ही आवाज उठे कि मेरा जीवन भी जरूरी है, अब मुझे खुद पर ध्यान देना है। दोस्तों, कभी तो मैं लोगों को कहता हूं कि आप सेल्फिश बन जाओ, थोड़े से मतलबी बन जाओ। कभी कहता हूं सेल्फलेस बन जाओ, दूसरों के लिए जीवन जियो। तो दोनों बातों का संदर्भ हमेशा अलग होता है, दोनों अलग-अलग सिचुएशन में काम आती हैं। लाइफ में एक बैलेंस बना के हमें जीना पड़ता है। जीवन कभी भी एक तरीके से नहीं जिया जाता। जब ऐसी सिचुएशन आके खड़ी है जहां आप खुद के लिए बिल्कुल नहीं जी पा रहे हो, खुद को बिल्कुल अनइम्पॉर्टेंट मान रहे हो, बेकार मान रहे हो, उस मरे हुए रिश्ते के आगे जो खत्म हो चुका है, उस इंसान के आगे जो आपको छोड़ गया है या शायद धोखा दे गया है या किसी भी कारणवश आपसे अलग हो गया है, उसके लिए अब आप एग्जिस्ट नहीं करते, आपकी कोई वैल्यू नहीं है, उसके आगे आप अपने आप को ही वैल्यू नहीं दे रहे, तो थोड़ा सा मतलबी आपको बनना पड़ेगा, थोड़ा सा सेल्फिश आपको बनना पड़ेगा, अपने आप को सुपीरियर समझना पड़ेगा, अपना ख्याल रखना पड़ेगा। अपने लिए बड़े-बड़े सपने बनाओ, बड़ा विजन तैयार करो कि अगले 10 साल में मुझे ये ये काम करने हैं, बड़े-बड़े काम करने हैं, अपना एक अच्छा सा करियर बनाना है, माता-पिता के सपने पूरे करने हैं, अपने सपने पूरे करने हैं, यहाँ घूमने जाना है, ये काम करने हैं, अच्छी लाइफ सेट करनी है, एक स्ट्रांग और मजबूत इंसान बन के उभरना है, मैच्योर इंसान बन के उभरना है, बड़े-बड़े गोल्स खुद के लिए बनाओ, मैं अपने लिए जीऊंगा। जब सिचुएशन ही ऐसे आगे खड़ी हुई है कि अपने जीवन पर ही डाउट है, तो उस समय ये वाला रास्ता अपनाओ, थोड़े से मतलबी बन जाओ, सिर्फ अपना सोचो, थोड़े से मटेरियलिस्टिक भी बन जाओ, अपने लिए बड़े-बड़े विजन बना लो कि मैंने अपने लिए जीवन को जीना है, अपना करियर बनाना है। अपने आप को इस पोजीशन पे देखो कि 10 साल बाद मैं इस पोजीशन पे बैठा होऊंगा, अच्छे बड़े फैसले ले रहा हूँगा, खुश होऊंगा, प्राउड होऊंगा, माता-पिता को प्राउड करूंगा। बहुत बड़ा गोल बनाओ और उस गोल का एक रोड मैप तैयार करो, एक प्लान तैयार करो कि आपको उसके लिए क्या-क्या करना है। खाली सपने नहीं बनाने, एक रोड मैप तैयार करना है और उस रोड मैप को तैयार करने में जुट जाओ। एक नोटबुक ले लो, जगह-जगह धक्के खाओ, रिसर्च करो, पूरा प्लान तैयार करो मैंने अब क्या-क्या करना है, चाहे वो पढ़ाई के रिलेटेड हो, बिजनेस के रिलेटेड हो, जॉब के रिलेटेड हो, एग्जाम्स के रिलेटेड हो। और दोस्तों, इसके बाद आपको छोटे-छोटे काम करने में या पढ़ाई करने में, कुछ भी करने में प्रॉब्लम आ रही होगी। जैसे ही कुछ काम करने बैठते होगे, ध्यान लगाने बैठते होगे, ध्यान सिर्फ उसी की तरफ जाता होगा, वो जो इंसान आपको छोड़ गया। होता है ना ऐसा? होता है। मैं कह रहा हूं ऐसा होता है, आप गलत नहीं हो, आपका दिमाग गलत नहीं है, ऐसे ख्याल आते हैं। क्योंकि जैसे ही आप मन को एक डायरेक्शन दोगे, वो सिर्फ वही नेगेटिव डायरेक्शन पकड़ेगा। तो इसके लिए एक बहुत ही सीधा सरल फॉर्मूला है। अपने जीवन को, दिनचर्या को, रूटीन को, अपने टास्क को, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को, कामों को, पढ़ाई को, करियर को बहुत ही छोटे-छोटे गोल्स में बांट लो। बहुत ही सिंपल, बेसिक, छोटे-छोटे गोल्स में तोड़ लो। अगर आपके पैरों में पहाड़ चढ़ने की ताकत नहीं है तो पहाड़ मत चढ़ो, सिर्फ 10-10 मीटर करके आगे बढ़ो। हर दिन के गोल बना लो और दिन में भी कुछ घंटों के भी गोल बना लो। सिर्फ एक घंटे अभी मैं पढ़ूंगा, सिर्फ दो घंटे मेरे को मार्केट जाना है, धक्के खाने हैं, रिसर्च करनी है, दो घंटे ये काम करना है। इस तरीके से एक कॉपी लेके छोटे-छोटे गोल्स बना लो। पढ़ाई कर रहे हो तो एक एक चैप्टर का गोल बना लो, जो आपको उनको करने में ज्यादा परेशानी ना हो, बहुत ज्यादा दिमाग विचलित ना हो जाए, टास्क आपको सिंपल लगे तो आपका मन ठहर जाए, एकदम से उस पास्ट पे ना जाए, उस रिश्ते पर ना जाए। जब आपका मन ठहरेगा, उसको लगेगा कि ये काम आसान है, तो वो उसकी तरफ दौड़ेगा, ना कि अपने एस्केपिज्म की तरफ, उस रिश्ते की तरफ। और उसके बाद जब वो छोटे-छोटे गोल आप अचीव करो तो खुद की पीठ थपथपाओ, खुद को कॉन्ग्रेचुलेट करो, अच्छा महसूस करो कि मैंने पास्ट से निकल के, भूत से निकल के अपने भविष्य के लिए कुछ किया है, मैं कुछ कर सकता हूं, मेरे में वो ताकत है, वो एबिलिटी है, इतने बड़े हादसे से मैं उभर पा रहा हूं। खुद के ऊपर प्राउड फील करो। और दोस्तों इसके साथ एक बहुत ही अच्छी चीज़ है, बहुत ही महत्वपूर्ण चीज़ है, अपनी रूटीन लाइफ में एक गैप फिलिंग एक्टिविटी को ऐड करना। दिन में 24 घंटे या 18 घंटे तो आप काम करते नहीं हो, एक लिमिट है हर इंसान की काम करने की, मेहनत करने की, पढ़ाई करने की। उसके अलावा भी बहुत सा टाइम बचता है जिसमें आपको सिर्फ नेगेटिव ख्याल आते होंगे, आप परेशान रहते होंगे, जिस वजह से बाकी चीज़ों पे भी कंसंट्रेट नहीं कर पा रहे। तो आपने उस एक्स्ट्रा टाइम में एक हॉबी को परस्यू करना है। जो भी काम आपको बहुत पसंद है, जो प्रोफेशन नहीं है, बिजनेस नहीं है, मजबूरी नहीं है, जिसका आपको शुरू से ही शौक था, आज आपका मन नहीं कर रहा होगा, तो भी उस काम को पकड़ना है। डेली नित्य वो काम जरूर करना है, उसमें इंप्रूव करना है, सीखना है, उसके लिए भी एक विजन बनाना है। अगर आपको म्यूजिक का शौक है, म्यूजिक में आनंद मिलता है, म्यूजिक के लिए एक विजन बनाओ कि मैंने खुद को इंप्रूव करना है, रियाज करना है, सुर सीखने हैं, प्रैक्टिस करनी है और बहुत अच्छा गाना है। एक दिन मैं गाते हुए अपनी वीडियो रिकॉर्ड करूंगा, पब्लिश करूंगा। लिखने का शौक है, अच्छी अच्छी किताबें पढ़ो, लिखने की प्रैक्टिस करो, वोकैबुलरी को मजबूत बनाओ, लिखना शुरू कर दो और अपने लिए सपना देखो कि एक दिन मैंने एक किताब लिखनी है। बॉडी बिल्डिंग का शौक है, एक्सरसाइज का शौक है, जिम ज्वाइन करो और अपनी बॉडी के लिए एक विजन तैयार करो।
शुरू शुरू में मन नहीं लगेगा, जब इंप्रूव करोगे, सीखोगे, प्रैक्टिस करोगे, धीरे धीरे इतने एंगेज हो जाओगे, इतना मन लगने लगेगा कि वो आपका सपोर्ट सिस्टम बन जाएगा। एक तरफ काम, एक तरफ हॉबी, हर दिन अच्छे से बीतेगा, लाइफ में मोटिवेशन रहेगा और वो पास्ट कहीं उड़ जाएगा, गायब हो जाएगा, धूल में मिल जाएगा, उसकी कोई वैल्यू नहीं रहेगी दोस्तों। और दोस्तों एंड में एक बात बोलूंगा, जो बिल्कुल शुरुआत का समय है, जब आपको एक चोट लगी है, उस समय आपको हील करना है। हील कैसे करना है? अपने आप को सुख देने वाले काम करने हैं, खुशी देने वाले नहीं, सुख देने वाले। अपने दोस्तों से मिलो, बातें करो, अपने मन को हल्का करो, कहीं घूमने फिरने बाहर निकल जाओ, कुछ दिन बाहर रहो, एक्सप्लोर करो इस देश को। कम पैसा है, किसी तीर्थ पे घुमाओ, बहुत ही अच्छी वाइब्स आएंगी, बहुत अच्छा महसूस होगा। मूवीज़ का शौक है, कुछ दिन मूवीज़ देख लो, शोज देख लो, कॉमेडी वीडियोस देख लो, कुछ दिन तो बिल्कुल अपने आप को हील करो। उस खराब सिचुएशन से अच्छी चीज़ों पे ध्यान लगाना है, खुद को थोड़ा सा आनंदित करना है ताकि आप दोबारा उठ के खड़े हो जाओ। कुछ दिन बिल्कुल भी किसी भी चीज़ का स्ट्रेस नहीं लेना, चाहे कोई एग्जाम आ रहा हो, कोई चीज़ अटकी पड़ी हो, कोई कॉम्प्लेक्सिटी हो, उसकी बिल्कुल टेंशन नहीं लेनी। एक इंसान तो चला गया, और कुछ भी जाना है तो चले जाए। इस समय टेंशन लेके आपका भला नहीं होगा। कुछ समय सिर्फ अपने लिए रिजर्व कर दो हीलिंग के लिए। और दोस्तों आप निश्चिंत ही हील हो जाओगे, निश्चिंत ही सही हो जाओगे, अपने जीवन में दोबारा लौटोगे और दौड़ोगे, खुशी से जीवन को जियोगे। आज ऐसे हजारों बच्चे हैं जिनसे मैं सालों साल से बात करता आ रहा हूं, जिनको मैंने समझाया है, यही बातें समझाई हैं, और आज वो सब खुश हैं, सब जीवन में आगे बढ़ गए, किसी की शादी हो गई, करियर बन गया है, सब आगे बढ़ गए हैं और उनका वो भूत अब खत्म हो चुका है। आपका भी हो जाएगा। बस निष्ठा से इस पैटर्न को, इन बातों को फॉलो करो। All the best.